नमस्कार दोस्तों, सुवावे था आपका हमारे चैनल Learn and Grow में आज हम डिस्कस करेंगे कालदो प्रोसेस के बारे में जो कालदो प्रोसेस है वो हमारी कैसे काम करती है उसके कौन-कौन से कंप्वोनेट्स होते हैं जो कालदो प्रोसेस है ये डेवलप की गई थी professor calling के तरू तो प्रोफेसर कालिंग में इसका प्रियोग किया था kardo process का और इन्हों ने इसका जो प्रियोग किया था वो ld process के बाद किया था तो लगबग ld process के develop होने के बाद ये kardo process professor calling द्वारा develop की गई थी तो इसके इंदर क्या difference है और यह कैसे काम करती है वो देखते हैं तो इसके इंदर इस तरह का एक converter होगा जो basic converter होगा इसकी जो lining होती है ये dolomite की lining होती है dolomite की lining जैसा कि हमने LD process के अंदर भी discuss किया था कि dolomite की lining होती है जो basic conversion में helpful होती है और इसके अंदर जो raw material लेते हैं जो raw material है वो क्या लेते हैं? raw material लेते हैं इसके अंदर pig iron जो malted pig iron है पिंगला हुआ pig iron है plus steel scrap कुछ उसके अंदर steel scrap की मातरा भी आप ले सकते हैं तो ये चीज़ आप लेते हैं raw material तो यहाँ पर इसके अंदर जो आएगा raw material जो हम use करेंगे जो पिंगला हुआ multi pig iron है plus steel scrap है इसके अंदर क्या है? इसको हम किसी भी angle पे turn कर सकते हैं जैसे माली जी ये सीधी है तो इसको हम किसी भी angle पे turn कर सकते हैं तो according to turn हम इसको अलग अलग process इसके अंदर लाते हैं जैसे charging करनी है हमने इसके अंदर pig iron जो multi pig iron है और steel scrap को डालना है तो इसकी जो position होगी यहाँ पे होगी तो इसको हम सीधा कर लेंगे इस तरह से जैसे अभी तो यह इस तरह से है इस तरह से कर लेंगे थोड़ा सा tilt करके इ और फिर इसको और tilt करके थोड़ा सा इसके अंदर हम lime भी मिलाते हैं lime को मिला देते हैं या कोई और ask जो है इसके अंदर मिला सकते हैं जिसको हम iron ore बोलते हैं वो भी मिला सकते हैं lime को मिला जाता है ताकि वो flux का काम कर सके इसके अंदर की अशुदिया जो है उनके साथ react कर सक उसके बाद ये डालने के बाद इसको दुबारा से टर्न किया जाता है इस तरफ left hand side की तरफ और यहां पे इसके अंदर से oxygen को high pressure oxygen को supply किया जाता है इसके ऊपर ये जो oxygen जिस pipe से supply होती है इसको water cold रखा जाता है तो water circulation इसके अंदर चलता रहता है और ये जो pipe है ये खंडी रहत है तो इसके अंदर से high pressure oxygen जो है वो पास करती है और इसकी सतय से टकराती है जो हमारा ये pig iron प्लस steel scrap है या कोई भी iron और आपने इसके अंदर लिया है तो आप इसके अंदर डाल सकते हैं इस पिंगले हुए जो हमारा metal है इसके साथ जब high pressure oxygen टकराती है इसकी step पर तो वो reaction करत है तो इस reaction से क्या होता है इसके अंदर की जो अशुदियां है carbon, magazine, silicon, phosphorus इस तरह की अशुदियां है तो वो जलकर ऊपर आती है और एक slack के रूप में उपर जमा हो जाती है और उनको बाद में बाहर निकाल लिया जाता है इसको फिर और ज्यादा टर्म करके हम किसी भी जो हम हमारा container है उसके अंदर डाल सकते हैं उसके अंदर इकठा कर सकते हैं या फिर इसका sample हम ले सकते हैं carbon की percentage को check करने के लिए इसके अंदर rotation mechanism भी लगा होता है rotation mechanism होता है जो कि इसको आइस्ता इस्ता इस तरह से rotate करता रहता है तो इससे क्या है जो अच्छी तरह mixing हो जाती है हर एक चीज़ की इसके अंदर तो rotation mechanism यहाँ पर लगा होता है जो इसको आइस्ता इस्ता rotate करता रहता है तो यह भी इसके अंदर इक difference अगर एल्डी प्रोसेस से देखें तो आइस्ता इस्ता इसको rotate करता रहते हैं तो इस तरह से जो काल्डो प्रोसेस है यह काम करती है और कई तरह के grade की steel हम इसमें बना सक करते हैं ताइमली हम इसका carbon content check करते रहते हैं carbon के percentage और फिर हम उसको जब required level आजाता है इसको stop करके वह जो quantity है यह quality है आईरन की वह ले लेते हैं तो इस तरह से काल्डो प्रोसेस काम करती है तो थैंक्यू वीडियो देखने के लिए और ज्यादा updated वीडियो के लिए आप हमा करते हैं